ओम स्रीगने सायनमा दूस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर दिक स्वागत है दूस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 15 सितंबर रविवार की रासी फल्क के बारे में कि यह दिन में स्रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकार हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करत हैं क्या आपके लिए आज पोजटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज आपकी आर्थिक इस्तिती काफी अनुकूल रहने वाली है आर्थिक लाव के लिए आज आपको अच्छे मोके प्राप्त हो सकते हैं वैवसाय से संबंदित या फिर बहर के कमपनियों से संबंदित कारों में आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभावना पाई जाती हैं दोस्तो आज बहर से कामकाज को लेकर भी आपके लिए कुछ यात्राइं हो सकती हैं जो आपके लिए अवश्य ही लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साती सात शिक्षा के छेत्र में भी आपको आज अनुकूल पहिणाम प्राप्त होंगे और उच्च शिक्षा के लिए प्रयासरत लोगों को भी अच्छा लाब आज प्राप्त होगा आपके ज्यान में व्रद्धी होगी और वरिष्ट तथा गड़माने लोगों अच्छा साबित होगा दोस्तो पूरे परिवार में आज सभी लोग काफी जोस में दिखेंगे घर परिवार में आज हर सो उल्लास का माहुल रहेगा इस दोरान आप किसी प्रापर्टी के बारे में भी गहराई से विचार करेंगे और संभवतें आज आप कोई के लिहाज से आज के दिन का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला हैं जै दोस्तो आज के दिन का समय आपके लिए मौज मस्ती और आनंद से भरा हुआ रहेगा तो कि आप जिन्दिकी पूरी तरह से जिएंगे जै दोस्तो आपका मनोबल और पूरी तरह से पनपन भाव आपके लिए आज नई उपलब्दियां प्रदान करेगा जा दोस्तो आपकी थोड़ी सी भी मेहनत का आज आपको भरपूर फल प्राप्त होगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा जा दोस्तो इसलिए आज आप शमय का सद्यों प्योग करें कोकि आ आज आपको अच्छा लाब प्राप्त हो सकता है जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो परिवार का माहूल आज खराब होने की संभवना पाई जाती है इसलिए परिवारिक इस्थि व्यक्ति भी हैं इसलिए आप अपने घर परिवार के प्रती अच्छी भावनाई रखते हुए एक दूसरे को जोड़ने का प्रियास करें जा दोस्तो साथी साथ आपको अपने कार इस्थल को लेकर भी आज कुछ ऐस संतुष्टी का भाव रह सकता है क्योंकि आप जितनी मेहनत करेंगे आपको लगेगा कि आपको उतना परिणाम नहीं मिल रहा इसी कारण आप कुछ हद तक स्वैम को बदा हुआ महसूस कर सकते हैं दोस्तो साती साथ गलत लोगों के संपर्क में तथा गलत संगती से दूर रहने का आज आप प्रियास करें अन्यता किसी तरह की आर्थिक समस्याओं का आज आपको सामना करना पड़ सकता है मानसिक असांती के साथ-साथ काररे व्यवसाय में भी आज व्यवधान उत्पन हो सकता है मन में घवराहट तता परिसानियों से काररे योजनाओं में बादायen उत्पन हो सकती है अथे सावदानी रखना आपके लिए अनिवार रहे दोस्तो साथिसाथ आपका शक्की स्वयभाब आपके लिए आज कुछ परिसानिया उत्पन कर सकता है बच्चों पर ज़्यादा अनुशाशन रखना उनके लिए परिसानिया खड़ी कर सकता है इसलिए अपने स्वयभाब में आज आप थोड़ा लचीला पन लाएं पिता का स सम्मान करें कुछ मतवेद उत्पन हो सकते हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साती सात आज आज आप जल्दबाजी में कोई भी निवेस ना करें अगर आप सभी मुमकिन कोणों को परखेंगे नहीं तो आपको नुक्सान हो सकता है दोस्तों आज अचानक यात्राओं के क करण आप आपा धापी और तनाव का शिकार हो सकते हैं उधार मांगने वाले लोगों को नजर अंदाज करें मत बेहदो की एक लंबी श्रंखला के पनपने के करण आपको समंझस बैठाने में मुश्किल आज आसकती है थोड़ा साफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं जबकि लव लाइफ केशी रहने वाली हैं दोस्तों अगर आपके दमपत्ते जीवन की बात करें तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है या दोस्तों प्रेम के मामलों के लिए आज का समय बहुती अतियुत्तम रहेगा या दोस प्रेमी का पर आप भरोसा रखें तथा एक दूसरे से प्यार में संगलन रहें क्योंकि आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो अपनी योजनाओं को आप किसी के सामने ज़्यादा जाहिर ना करें आपकी गुप्त योजनाएं आपके काम में ज़्यादा फायदे देंगी जह दोस्तो इस समय कहीं से आज आज आपको अचानक लाब मिलने की भी उमीद है दोस्तो बस आपको अपने निर्ने को ही मननता दें पबलिक डीलिंग के कारों में आज आपको अवश्य ही फायदा होगा जह दोस्तो वेवसाइक छित्र में धनलाव की आज इस्तिती रहेगी कार्रे आज आपके लिए सभी आसानी से सफल होंगे कारोबार विस्तार की आज आप योजनाएं ब रखनी होगी प्रॉपर्टी में निवेस आज आप कर सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर अवश्य ही लाबदाएक सिद्ध होगा साथी साथ नोकरी पेसा वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है नोकरी से संबंदित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी आज इनको अवश्य ही प्रात हो सकती है जिस सेन का मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपका स्वास्त समरद बना हुआ रहेगा लेकिन सुबासुब ग्रहों की इस्तिती के क आज आपको शकारात्मक वे नकारात्मक दोनों ही तरह के परणाम देखने को मिलने वाले रहेंगे। दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें। अपनी मनों काम नए मांगे। या दोस्तो ऐसा करने से भगवान शुर्यदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे। समस्त परेशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलू की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कार्रे बहुत यासानी से बनने लगेंगे। दोस्तो भगवान शुर्यदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट समोक्ष में जै शुर्यदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।